केंद्र बिंदु कह सकते हैं, जहाँ पर ये तीनों, जिस राष्ट्र में, जिस देश में ये तीनों सुविधाएं होंगी, ये हम कह सकते हैं ये मानव विकास का एक महत्वपूर्ण दूसरा पक्ष है। और इसी के आधार पर हम कह सकते हैं कि वो जो देश है वहाँ पर मानव विकास की दशा क्या है, मानव विकास की अवस्था क्या है। अब ये कॉन्सेप्ट आया कैसे है ना, इस पर हम बात कर लेते हैं। तो अभी हमने देखा था कि भाई 1980-90 के दशक के पहले जब HUMAN DEVELOPMENT या मानव विकास की बात की जाती थी तो आ, कहा जाता था कि भाई जिस जो अर्थव्यवस्था का आकार जितना बड़ा होगा वहाँ मानव विकास उतना आ, उतना ही अच्छा होगा। लेकिन फिर धीरे-धीरे समय के साथ इसमें गुणात्मक परिवर्तन या गुणात्मक पहलुओं पर जोर देने की बात की गई और इसमें शिक्षा, स्वास्थ्य और क्रय शक्ति जैसी चीज़ें हैं वो ऐड की गई। और जब ये गुणात्मक परिवर्तन की बात की गई तो हम इसमें देखते हैं डॉक्टर महबूब उल हक, ये एक पाकिस्तानी अर्थशास्त्री हैं, पहले इंडिया के थे और हमने देखा भाई कि भारत में स्वतंत्रता के बाद जैसे ही देश का विभाजन हुआ और ये हमारे देश के लिए एक बड़े अभिशाप के समान था, है ना। तो जो महबूब उल हक हैं, डॉक्टर महबूब उल हक, इन्हीं की देन है मानव विकास। और इस मानव विकास में उन्होंने एक महत्वपूर्ण पक्ष जो है वो रखा कि विकल्पों में वृद्धि। व्यक्ति के पास इच्छा इच्छा शक्ति तो है लेकिन उसके पास ऑप्शंस नहीं है, विकल्प नहीं है। तो उन्होंने जोर दिया कि मानव विकास में विकल्पों में वृद्धि जो है वो की जाए और तभी कोई व्यक्ति जो है वो एक सार्थक जीवन जी सकता है। तो मानव विकास की संकल्पना यदि आपसे पूछा जाए, ये एक छोटे प्रश्न के रूप में भी आ सकता है कि मानव विकास की संकल्पना जो है वो आ, किसकी देन है, तो आपका उत्तर होना चाहिए डॉक्टर महबूब उल हक। ये एक पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे और 1990 के दशक में उन्होंने इन्होंने जो है ये मानव विकास की संकल्पना दी है और उसके अंतर्गत उन्होंने क्या कहा, तो विकल्पों में वृद्धि होनी चाहिए। और दूसरा एक और यदि पूछा जाए तो इनके एक आ, हम कह सकते हैं कि बेस्ट फ्रेंड रहे हैं, महत्वपूर्ण सहयोगी हमारे भारत के, नाम आपने सुना ही होगा डॉक्टर अमर्त्य सेन। और एक आ, ये जो है ये एक नोबेल पुरस्कार विजेता रहे हैं, भारतीय अर्थशास्त्री हैं। तो ये इनके एक महत्वपूर्ण सहयोगी, अभी मैंने कहा कि दोनों ही एक बेस्ट फ्रेंड है और इन दोनों ने ही मिलकर एक महत्वपूर्ण कार्य किया मानव विकास में, जहां डॉक्टर महबूब उल हक ने विकल्पों में वृद्धि की बात की, तो डॉक्टर अमर्त्य सेन ने इसमें एक छोटी सी बात और रखी कि भाई स्वतंत्रता में वृद्धि होनी चाहिए।
कि विकल्प विकल्प तो हमने दे दिए, ऑप्शन तो हमने दे दिए कि भाई जो है ठीक है शिक्षा प्राप्त करनी है, अच्छी अच्छी स्वास्थ्य सुविधा प्राप्त करनी है, तो ये सारे विकल्प दिए जाएं, आय में वृद्धि हो जिससे वो ऑप्शन अपने चुन पाए कि नहीं मुझे इस फील्ड में नहीं इस फील्ड में जाना है। लेकिन इसके साथ ही साथ चुनने की स्वतंत्रता स्वतंत्रता जो है वो होनी चाहिए, अपने विकल्पों विकल्पों का चयन करने की स्वतंत्रता जो है वो होनी चाहिए। अब भाई विकल्प तो बहुत सारे हैं, लेकिन हमने एक बाउंडेशन रख दिया, जैसे हम अपने भारतीय समाज में ही देखते हैं, एक पुरुष प्रधान समाज है और लिंग के आधार पर अभी भी यहाँ भेदभाव होता है। कह दिया भाई कि आप एक आ, महिला हैं, एक लड़की हैं, तो आप इस फील्ड में नहीं जा सकती, है ना। तो शिक्षा प्राप्ति के लिए भी यदि आपको शिक्षा प्राप्त करनी है तो इसी स्थान पर करना है, या आपको जॉब करनी है, नौकरी करनी है तो आपको एक टीचिंग फील्ड में ही जाना है, बैंकिंग फील्ड में नहीं जाना है। अगर ये बाउंडेशन रख दिया गया तो वो विकल्प का क्या मतलब, क्या अर्थ रह जाता है ऑप्शंस मिलने का। इसलिए डॉक्टर अमर्त्य सेन ने अपने इस मानव विकास की संकल्पना में एक महत्वपूर्ण पक्ष या महत्वपूर्ण पहलू रखा और वो थी स्वतंत्रता में वृद्धि। मतलब हर व्यक्ति को ये स्वतंत्रता होनी चाहिए कि वो अपने अनुसार विकल्पों का, ऑप्शंस का चयन जो है वो कर सके। तो ये दोनों ही विद्वान थे, ये अर्थशास्त्री हम कहें, जिन्होंने मानव विकास में एक महत्वपूर्ण कार्य किया और दोनों ही के आधार पर, दोनों के विकल्प के आधार पर हमने कहा कि भाई विकल्पों में वृद्धि और स्वतंत्रता में वृद्धि, ये दोनों ही जो चीज़ें जब मिलती हैं तभी कोई व्यक्ति जो है वो एक सार्थक जीवन जी सकता है। अभी हमने कहा ना सार्थक जीवन की बात की है, एक भाई उदास सा बैठा है, कह रहा है मेरे जीवन का क्या है, आज हूँ कल नहीं रहूँगा, या करूँगा भी क्या, जब तक हूँ तब तक ऐसे ही निकल जाएगी। और दूसरा जो है वो एक उसका लक्ष्य है, एक जीवन जीने का उद्देश्य है। तो वो जीवन जीने का उद्देश्य या सार्थक जीवन तभी हो सकता है जब उसके पास <clears throat> जब उसके पास विकल्पों में वृद्धि हो, ऑप्शंस में वृद्धि हो और साथ ही साथ उस विकल्प का चयन करने की डिपेंडेंसी हो या स्वतंत्रता उसे मिले, तभी हम कहेंगे कि आ, उस देश में व्यक्तियों को एक सार्थक जीवन आ, मतलब आ, वहाँ के व्यक्तियों का जीवन जो है वो एक सार्थक जीवन है या उद्देश्यपूर्ण जीवन है। तो आ, ये हो गई बात कि आ, जब कहीं किसी भी राष्ट्र में व्यक्तियों को सार्थक जीवन मिले, उद्देश्यपूर्ण जीवन मिले, तो इसी को हम विकास का मूल उद्देश्य जो है वो कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं कि यही ही जो है ये मानव विकास का मूल उद्देश्य है। अब देखते हैं हम कि भाई बात कर ली हमने कि ये कॉन्सेप्ट या संकल्पना किसने लेकर आई, तो डॉक्टर महबूब उल हक का विकल्पों में वृद्धि और डॉक्टर अमर्त्य सेन जो हैं वो स्वतंत्रता में वृद्धि। अब इसके साथ ही साथ हमने देखा कि जो सूचक हैं या क्षेत्र की बात हम करें कि मानव विकास के क्षेत्र कौन-कौन से हैं, तो हमने देखा शिक्षा, स्वास्थ्य और साथ ही साथ क्रय शक्ति या उनकी आय। अब जब हम मानव विकास की तरफ और थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं जैसे आपके पाठशाला की बिल्डिंग है या आप जिस घर में रहते हैं वो बिल्डिंग या इमारत, तो उन्होंने जोर दिया कि मानव विकास में विकल्पों में वृद्धि जो है वो की जाए और तभी कोई व्यक्ति जो है वो एक सार्थक जीवन जी सकता है। तो मानव विकास की संकल्पना यदि आपसे पूछा जाए, ये एक छोटे प्रश्न के रूप में भी आ सकता है कि मानव विकास की संकल्पना जो है वो आ, किसकी then है, तो आपका उत्तर होना चाहिए डॉक्टर महबूब उल हक। ये एक पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे और 1990 के दशक में उन्होंने इन्होंने जो है ये मानव विकास की संकल्पना दी है और उसके अंतर्गत उन्होंने क्या कहा, तो विकल्पों में वृद्धि होनी चाहिए। और दूसरा एक और यदि पूछा जाए तो इनके एक आ, हम कह सकते हैं कि बेस्ट फ्रेंड रहे हैं, महत्वपूर्ण सहयोगी हमारे भारत के, नाम आपने सुना ही होगा डॉक्टर अमर्त्य सेन। और एक आ, ये जो है ये एक नोबेल पुरस्कार विजेता रहे हैं, भारतीय अर्थशास्त्री हैं। तो ये इनके एक महत्वपूर्ण सहयोगी, अभी मैंने कहा कि दोनों ही एक बेस्ट फ्रेंड है और इन दोनों ने ही मिलकर एक महत्वपूर्ण कार्य किया मानव विकास में, जहां डॉक्टर महबूब उल हक ने विकल्पों में वृद्धि की बात की, तो डॉक्टर अमर्त्य सेन ने इसमें एक छोटी सी बात और रखी कि भाई स्वतंत्रता में वृद्धि होनी चाहिए। कि विकल्प विकल्प तो हमने दे दिए, ऑप्शन तो हमने दे दिए कि भाई जो है ठीक है शिक्षा प्राप्त करनी है, अच्छी अच्छी स्वास्थ्य सुविधा प्राप्त करनी है, तो ये सारे विकल्प दिए जाएं, आय में वृद्धि हो जिससे वो ऑप्शन अपने चुन पाए कि नहीं मुझे इस फील्ड में नहीं इस फील्ड में जाना है। लेकिन इसके साथ ही साथ चुनने की स्वतंत्रता स्वतंत्रता जो है वो होनी चाहिए, अपने विकल्पों विकल्पों का चयन करने की स्वतंत्रता जो है वो होनी चाहिए। अब भाई विकल्प तो बहुत सारे हैं, लेकिन हमने एक बाउंडेशन रख दिया, जैसे हम अपने भारतीय समाज में ही देखते हैं एक पुरुष प्रधान समाज है और लिंग के आधार पर अभी भी यहाँ भेदभाव होता है। कह दिया भाई कि आप एक आ, महिला हैं, एक लड़की हैं, तो आप इस फील्ड में नहीं जा सकती, है ना। तो शिक्षा प्राप्ति के लिए भी यदि आपको शिक्षा प्राप्त करनी है तो इसी स्थान पर करना है, या आपको जॉब करनी है, नौकरी करनी है तो आपको एक टीचिंग फील्ड में ही जाना है, बैंकिंग फील्ड में नहीं जाना है।
अगर ये बाउंडेशन रख दिया गया तो वो विकल्प का क्या मतलब, क्या अर्थ रह जाता है ऑप्शंस मिलने का। इसलिए डॉक्टर अमर्त्य सेन ने अपने इस मानव विकास की संकल्पना में एक महत्वपूर्ण पक्ष या महत्वपूर्ण पहलू रखा और वो थी स्वतंत्रता में वृद्धि। मतलब हर व्यक्ति को ये स्वतंत्रता होनी चाहिए कि वो अपने अनुसार विकल्पों का, ऑप्शंस का चयन जो है वो कर सके। तो ये दोनों ही विद्वान थे, ये अर्थशास्त्री हम कहें, जिन्होंने मानव विकास में एक महत्वपूर्ण कार्य किया और दोनों ही के आधार पर, दोनों के विकल्प के आधार पर हमने कहा कि भाई विकल्पों में वृद्धि और स्वतंत्रता में वृद्धि, ये दोनों ही जो चीज़ें जब मिलती हैं तभी कोई व्यक्ति जो है वो एक सार्थक जीवन जी सकता है। अभी हमने कहा ना सार्थक जीवन की बात की, एक भाई उदास सा बैठा है, कह रहा है मेरे जीवन का क्या है, आज हूँ कल नहीं रहूँगा, या करूँगा भी क्या, जब तक हूँ तब तक ऐसे ही निकल जाएगी। और दूसरा जो है वो एक उसका लक्ष्य है, एक जीवन जीने का उद्देश्य है। तो वो जीवन जीने का उद्देश्य या सार्थक जीवन तभी हो सकता है जब उसके पास <clears throat> जब उसके पास विकल्पों में वृद्धि हो, ऑप्शंस में वृद्धि हो और साथ ही साथ उस विकल्प का चयन करने की डिपेंडेंसी हो या स्वतंत्रता उसे मिले, तभी हम कहेंगे कि आ, उस देश में व्यक्तियों को एक सार्थक जीवन आ, मतलब वहाँ के व्यक्तियों का जीवन जो है वो एक सार्थक जीवन है या उद्देश्यपूर्ण जीवन है। तो ये हो गई बात कि जब कहीं किसी भी राष्ट्र में व्यक्तियों को सार्थक जीवन मिले, उद्देश्यपूर्ण जीवन मिले, तो इसी को हम विकास का मूल उद्देश्य जो है वो कह सकते हैं, या हम कह सकते हैं कि यही ही जो है ये मानव विकास का मूल उद्देश्य है। अब देखते हैं हम कि भाई बात कर ली हमने कि ये कॉन्सेप्ट या संकल्पना किसने लेकर आई, तो डॉक्टर महबूब उल हक का विकल्पों में वृद्धि और डॉक्टर अमर्त्य सेन जो हैं वो स्वतंत्रता में वृद्धि। जब हम मानव विकास की तरफ और थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो हम ये देखते हैं जैसे आपके पाठशाला की बिल्डिंग है या आप जिस घर में रहते हैं वो बिल्डिंग या इमारत, तो वो इमारत जो है या बिल्डिंग जो है वो किसी पिलर पर टिकी होती है, किसी स्तंभ पर टिकी होती है। अगर वो पिलर ना हो, स्तंभ ना हो, कमज़ोर हो, तो पूरा पूरी इमारत जो है वो ढह जाएगी। ठीक उसी प्रकार जब हम HUMAN DEVELOPMENT की बात करते हैं या मानव विकास की बात करते हैं तो इसके भी महत्वपूर्ण चार पिलर या प्रमुख चार स्तंभ हम कह सकते हैं जिस पर ये मानव विकास टिका हुआ है। और ठीक उसी प्रकार जैसे बिल्डिंग की कोई, एक, बिल्डिंग का कोई एक पिलर या कोई एक स्तंभ भी कमज़ोर हो, नींव उसकी कमज़ोर हो तो वो ढह जाएगी, ठीक उसी प्रकार इस मानव विकास का भी कोई भी एक स्तंभ कमज़ोर होता है तो वो सही मायने में हम उसे मानव विकास नहीं कह सकते। तो हम बात करते हैं कि ये मानव विकास या आ, के जो चार स्तंभ हैं वो कौन-कौन से हैं। तो पहला है आ, समता, इक्विटी की बात करते हैं हम। फिर आ, सतत पोषणीय विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। तीसरा जो है वो प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता, और चौथा जो है ये आपके अवसरों को चुनने आ, की शक्ति या स्वतंत्रता। ये जो है ये मानव विकास के चार पिलर या चार स्तंभ हैं। तो पहले हम देखते हैं इक्विटी या समता। तो इक्विटी किसे कहते हैं या समता, मतलब आ, सभी को समान अवसर मिले। और इसी संदर्भ में आप देखेंगे हमारे भारत के संविधान में भी ये बात आती है कि सभी को लिंग, जाति, स्थान किसी भी आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए, सभी को एक समान अवसर मिलने चाहिए। फिर चाहे वो आर्थिक क्षेत्र में हम बात करें, राजनैतिक क्षेत्र में बात करें या सामाजिक स्तर पर बात करें, सभी क्षेत्र में इन्हें अवसरों की समानता मिलनी चाहिए, सभी को एक समान अवसर मिले ताकि वो अपने जीवन में आगे बढ़ पाएं। फिर आ, दूसरा है आ, सतत पोषणीय विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट की हम बात करते हैं। तो सतत विकास की जब हम बात कर रहे हैं तो भाई ये जो अवसर तो प्रदान किए जाने चाहिए, सभी को समान अवसर मिलने चाहिए, लेकिन इसमें निरंतरता हो। निरंतरता हो मतलब एक छोटे एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। जैसे आज भविष्य में हमने एक बाउंडेशन रख दिया, स्त्रियों के लिए, महिलाओं के लिए एक बंधन रख दिया कि हम उसे आ, बहुत अधिक उच्च शिक्षा प्राप्त नहीं करानी है, तो आज जो है जो अवसर उसे नहीं मिल पाया और इस अवसर की कमी के कारण, वर्तमान के अवसर की कमी के कारण हम देखेंगे कि वो अपने भविष्य में उसको मिलने वाले जो अवसर हैं उसको वो खो देगी, उसका वो लाभ नहीं उठा पाएगी। क्योंकि आज उसने उच्च शिक्षा प्राप्त नहीं की तो भविष्य में उसके बहुत से फील्ड या बहुत से क्षेत्र में उसके जाने की जो आ, हम कहें कि अवसर जो आएंगे उसके सामने, वो उसका लाभ नहीं उठा पाएगी। तो ये सतत विकास की जब हम बात करते हैं तो उसमें कह रहे हैं कि वर्तमान के साथ-साथ भविष्य में भी, अ, वो स-, जो अवसर मिल रहे हैं उनकी निरंतरता या कंटिन्यूटी जो है वो बनी रहे, उसमें कमी नहीं आनी चाहिए। तीसरा है, अ, प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता की हम बात करते हैं तो इसमें हम देखते हैं कि कार्य क्षमता में वृद्धि। कार्य क्षमता में वृद्धि मतलब जो हम, अ, विशेष रूप से बात करते हैं कि भाई हमारे देश की, अ, या पूरे विश्व में ही हम बात करें तो लगभग 15 से 60 से 65 वर्ष की जो, अ, उम्र के लोग हैं उनकी कार्य क्षमता में और अधिक वृद्धि की जाए तो और, और अधिक वृद्धि हम कैसे कर सकते हैं या उनकी प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ा सकते हैं, उत्पादकता कैसे बढ़ाएंगे, तो उन, उन्हें, अ, समुचित जो शिक्षा की व्यवस्था, अधिक से अधिक अच्छी शिक्षा की व्यवस्था हम उपलब्ध कराएं, अच्छे स्वास्थ्य संबंधी, अ, जो सुविधाएं हैं वो उपलब्ध करा पाएं। मतलब वो अच्छी शिक्षा प्राप्त करेगा, उसका स्वास्थ्य भी अच्छा होगा, हेल्दी होगा, तभी तो उसकी कार्य क्षमता में वृद्धि होगी। अदरवाइज, अ, उसकी कार्य क्षमता तो है, वो सोच तो सकता है, लेकिन, अ, उसे, अ, वो प्रोडक्टिविटी मिली नहीं, इसलिए नहीं मिली, या हम ये कहें कि, अ, उसकी उत्पादकता इसलिए नहीं बढ़ पाई क्योंकि उसे अच्छी शिक्षा या अच्छा स्वास्थ्य जो है वो हेल्दी एटमॉस्फेयर नहीं मिल पाया। तो हम क्या कर रहे हैं कि उसकी, उस व्यक्ति की कार्य क्षमता को कम कर दे रहे हैं। तो मानव विकास का ये जो तीसरा पिलर है या तीसरा जो स्तंभ है वो बात करता है, अ, प्रोडक्टिविटी की या उत्पादकता को बढ़ाने की। और ये उत्पादकता किस प्रकार बढ़ाई जाए तो उन्हें शिक्षा से संबंधित अच्छी शिक्षा, अच्छी से अच्छी शिक्षा उपलब्ध कराई जाए और अच्छा से अच्छा स्वास्थ्य, तभी हम किसी भी व्यक्ति या नागरिक की कार्य क्षमता में वृद्धि कर सकते हैं। उसके बाद है, अ, अवसरों को चुनने की, अ, शक्ति या स्वतंत्रता। तो भाई अभी हमने बात की थी ना कि हम विकल्प तो बहुत दे रहे हैं, लेकिन हम बात करते हैं कि समान रूप से विकल्प तो है, लेकिन उस विकल्प को चुनने की स्वतंत्रता हमारे पास नहीं है। हम भाई घर का एक बजट बन रहा है और, अ, हम वहाँ पर एक, अ, घर की जो महिला सदस्य है उसे हम ये स्वतंत्रता नहीं दे रहे हैं कि वो अपना सजेशन दे पाए कि हम घर का बजट इस तरीके से तैयार करें। वो बोलने की स्वतंत्रता उसे वहाँ पर नहीं है या वो पावर शक्ति उसे नहीं दी गई है। तो भले ही, अ, उसकी प्रोडक्टिविटी अच्छी है, उसकी कार्य क्षमता अच्छी है, उसकी सोचने की, अ, शैली बहुत अच्छी है, उसमें क्षमता है, है ना, लेकिन वो किसी काम के नहीं क्योंकि उसे वहाँ पर बोलने की स्वतंत्रता नहीं है या वहाँ पर अपना योगदान देने की शक्ति उसे पावर जो है वो नहीं दी गई है।
तो चौथा जो मानव विकास का पिलर या स्तंभ है, वो कहता है कि अवसर तो मिलने ही चाहिए और इन अवसरों को चुनने की शक्ति भी होनी चाहिए और साथ ही साथ उन्हें स्वतंत्रता भी मिलनी चाहिए कि वो अपने मन चाहे क्षेत्र का चुनाव कर पाए और साथ ही साथ हर क्षेत्र में उन्हें अपनी शक्ति को आ, हम कह सकते हैं कि वहाँ पर उसके योगदान की जो है वो पावर भी मिलनी चाहिए या शक्ति भी मिलनी चाहिए। तो ये हो गए आपके मानव विकास के चार स्तंभ की जो हम बात कर रहे थे। अब हम देखते हैं कि ये जो स्तंभ है इसमें हम इस आधार पर मानव विकास का मापन कर रहे हैं। अब मानव विकास के मतलब मानव विकास जो है वो इसी स्तंभ पर टिका हुआ है। अब मानव विकास का हम अध्ययन कैसे करें या वो अप्रोचेस क्या हो सकते हैं, वो रास्ते क्या हो सकते हैं जिस आधार पर हम मानव विकास की गणना करें। तो उसमें हम देखते हैं और इसी संदर्भ में आप देखेंगे हमारे भारत के संविधान में भी ये बात आती है कि सभी को लिंग, जाति, स्थान किसी भी आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। सभी को एक समान अवसर मिलने चाहिए, फिर चाहे वो आर्थिक क्षेत्र में हम बात करें, राजनैतिक क्षेत्र में बात करें या सामाजिक स्तर पर बात करें, सभी क्षेत्र में इन्हें अवसरों की समानता मिलनी चाहिए। सभी को एक समान अवसर मिले ताकि वो अपने जीवन में आगे बढ़ पाएँ। फिर आ, दूसरा है आ, सतत पोषणीय विकास या सस्टेनेबल डेवलपमेंट की हम बात करते हैं। तो सतत विकास की जब हम बात कर रहे हैं तो भाई ये जो अवसर तो प्रदान किए जाने चाहिए, सभी को समान अवसर मिलने चाहिए, लेकिन इसमें निरंतरता हो। निरंतरता हो मतलब एक छोटे एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। जैसे आज भविष्य में हमने एक बाउंडेशन रख दिया स्त्रियों के लिए, महिलाओं के लिए एक बंधन रख दिया कि हम उसे बहुत अधिक उच्च शिक्षा प्राप्त नहीं करानी है, तो आज जो है जो अवसर उसे नहीं मिल पाया और इस अवसर की कमी के कारण, वर्तमान के अवसर की कमी के कारण हम देखेंगे कि वो अपने भविष्य में उसको मिलने वाले जो अवसर हैं उसको वो खो देगी, उसका वो लाभ नहीं उठा पाएगी। क्योंकि आज उसने उच्च शिक्षा प्राप्त नहीं की तो भविष्य में उसके बहुत से फील्ड या बहुत से क्षेत्र में उसके जाने की जो आ, हम कहें कि अवसर जो आएंगे उसके सामने, वो उसका लाभ नहीं उठा पाएगी। तो ये सतत विकास की जब हम बात करते हैं तो उसमें कह रहे हैं कि वर्तमान के साथ-साथ भविष्य में भी वो जो अवसर मिल रहे हैं उनकी निरंतरता या कंटिन्यूटी जो है वो बनी रहे, उसमें कमी नहीं आनी चाहिए। तीसरा है प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता की हम बात करते हैं तो इसमें हम देखते हैं कि कार्य क्षमता में वृद्धि, कार्य क्षमता में वृद्धि मतलब जो हम विशेष रूप से बात करते हैं कि भाई हमारे देश की या पूरे विश्व में ही हम बात करें तो लगभग 15 से 60 से 65 वर्ष की जो उम्र के लोग हैं उनकी कार्य क्षमता में और अधिक वृद्धि की जाए तो और और अधिक वृद्धि हम कैसे कर सकते हैं या उनकी प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ा सकते हैं, उत्पादकता कैसे बढ़ाएंगे, तो उन, उन्हें समुचित जो शिक्षा की व्यवस्था, अधिक से अधिक अच्छी शिक्षा की व्यवस्था हम उपलब्ध कराएं, अच्छे स्वास्थ्य संबंधी जो सुविधाएं हैं वो उपलब्ध करा पाएं। मतलब वो अच्छी शिक्षा प्राप्त करेगा, उसका स्वास्थ्य भी अच्छा होगा, हेल्दी होगा, तभी तो उसकी कार्य क्षमता में वृद्धि होगी। अदरवाइज उसकी कार्य क्षमता तो है, वो सोच तो सकता है, लेकिन उसे वो प्रोडक्टिविटी मिली नहीं, इसलिए नहीं मिली, या हम ये कहें कि उसकी उत्पादकता इसलिए नहीं बढ़ पाई क्योंकि उसे अच्छी शिक्षा या अच्छा स्वास्थ्य जो है वो हेल्दी एटमॉस्फेयर नहीं मिल पाया। तो हम क्या कर रहे हैं कि उसकी, उस व्यक्ति की कार्य क्षमता को कम कर दे रहे हैं। तो मानव विकास का ये जो तीसरा पिलर है या तीसरा जो स्तंभ है वो बात करता है प्रोडक्टिविटी की या उत्पादकता को बढ़ाने की। और ये उत्पादकता किस प्रकार बढ़ाई जाए तो उन्हें शिक्षा से संबंधित अच्छी शिक्षा, अच्छी से अच्छी शिक्षा उपलब्ध कराई जाए और अच्छा से अच्छा स्वास्थ्य, तभी हम किसी भी व्यक्ति या नागरिक की कार्य क्षमता में वृद्धि कर सकते हैं। उसके बाद है अवसरों को चुनने की शक्ति या स्वतंत्रता। तो भाई अभी हमने बात की थी ना कि हम विकल्प तो बहुत दे रहे हैं, लेकिन हम बात करते हैं कि समान रूप से विकल्प तो है, लेकिन उस विकल्प को चुनने की स्वतंत्रता हमारे पास नहीं है। हम भाई घर का एक बजट बन रहा है और हम वहाँ पर एक घर की जो महिला सदस्य है उसे हम ये स्वतंत्रता नहीं दे रहे हैं कि वो अपना सजेशन दे पाए कि हम घर का बजट इस तरीके से तैयार करें। वो बोलने की स्वतंत्रता उसे वहाँ पर नहीं है या वो पावर शक्ति उसे नहीं दी गई है। तो भले ही आ, उसकी प्रोडक्टिविटी अच्छी है, उसकी कार्य क्षमता अच्छी है, उसकी सोचने की आ, शैली बहुत अच्छी है, उसमें क्षमता है, है ना, लेकिन वो किसी काम के नहीं क्योंकि उसे वहाँ पर बोलने की स्वतंत्रता नहीं है या वहाँ पर अपना योगदान देने की शक्ति उसे पावर जो है वो नहीं दी गई है।
तो चौथा जो मानव विकास का पिलर या स्तंभ है, वो कहता है कि अवसर तो मिलने ही चाहिए और इन अवसरों को चुनने की शक्ति भी होनी चाहिए और साथ ही साथ उन्हें स्वतंत्रता भी मिलनी चाहिए कि वो अपने मन चाहे क्षेत्र का चुनाव कर पाए और साथ ही साथ हर क्षेत्र में उन्हें अपनी शक्ति को आ, हम कह सकते हैं कि वहाँ पर उसके योगदान की जो है वो पावर भी मिलनी चाहिए या शक्ति भी मिलनी चाहिए। तो ये हो गए आपके मानव विकास के चार स्तंभ की जो हम बात कर रहे थे। अब हम देखते हैं कि ये जो स्तंभ है इसमें हम इस आधार पर मानव विकास का मापन कर रहे हैं। अब मानव विकास के मतलब मानव विकास जो है वो इसी स्तंभ पर टिका हुआ है। अब मानव विकास का हम अध्ययन कैसे करें या वो अप्रोचेस क्या हो सकते हैं, वो रास्ते क्या हो सकते हैं जिस आधार पर हम मानव विकास की गणना करें। तो उसमें हम देखते हैं।